हेलो दोस्तों, सागत आपका फिर से, the creative nursing academy के youtube channel पर, I hope you all are fine, today we are going to discuss a very important topic, that sympathetic and parasympathetic nervous system के क्या effects होते हैं, उसके बारे में हम आज बात करने वाले हैं, कि क्या sympathetic nervous system जब activate होगा, तो क्या effects आएंगे, और जब parasympathetic system जब activate होगा, तब क्या effects आने वाले हैं, बच्चों, तो बहु subscribe जबर करें, bell icon call पर प्रेस करना नहीं भूले, और वीडियो को share करें अपने दोस्तों के साथ, तो पहले पेरा simpathetic और simpathetic पढ़ाने से पहले, मैं आपको एक कहानी सुनाता हूँ बच्चों, कहानी कुछ इस तरह से हैं, कि मानने लेते हैं, कि आप बड़े दिन की कोची है, महां तक बस नहीं जाती है, या गाव थोड़ा main road से अंदर है, तो आप जो है, कहां पर उतर गए, उस bus stop पर उतर गए, जहां से आपका गाव सबसे पास में है, और वहां पर उतरने के बाद, आपने देखा कि मुझे कोई लेने नहीं आया है, या फिर सब्यस्त ह है, अपने अपने काम में, तो मुझे अक्केला पेदर पेदर ली जाना पड़ेगा, क्योंकि गाव पास में ही है, एक या दो किलो मेटर है, सब्सक्राइब हो सकता है, जाद दूर नहीं है गाव आपका, तो एक दो किलो में तो आपना सचा चलो, पर पेदर पेदर चला भ प्राइड है, तो फिर आप चलते-चलते रवाना हो गए, और फिर क्या हुआ, कि आप जैसी आगे जा रहे थे, सामने से एक लड़की आते हुए आपको दिखी, अगर आप लड़के हैं, तो आपको लड़की आते हुए दिखेगी, और अगर आप खुद लड़की हैं, त लड़की के हाथ में क्या है, लाठी है, एक डंडा है, या लड़की के हाथ में एक डंडा है, तीक है, आप देख लेना, वाइस वरसा, आप जो जेंडर के हैं, उसके उपोजिट जेंडर के आदमी सामने से आ रहा है, तो लड़की का एक्जांपल बैस रहेगा, तो एक ल लड़की की तरफ देखा लड़की ने आपकी तरफ देखा और आपने बेसों के उपर जान दे दिया और लेकिन उनमें से जो एक भेस थी वो क्या थी मारने वाली थी उसके सिंग बहुत बड़े बड़े थे और आप उसको इमेजिन कीजिएगा तो एक भेस क्या थी मारने व पड़ी आपके पीछे थोड़ा से दूर है आपसे और भेश दोड़ते हुई फिर आपकी ध्यान एकदम से उस लड़की से अठा और सुंदर से कञ्ञा तो है लेकिन सुंदर कञ्ञा से आपका ध्यान अठा और भेश पर आ गया और भेश जो है अब दोड़ के आ रही है आपके पीछे-पीछे, यानि कि आपको मानने वाली है, तो अब आप जो गाम की तरफ जा रहे थे, आपने पापस किस तरफ कर लिए, आपका हॉर्मोन स्रावित होगा, एडिनलीन, यानि कि करो या मरो, do or die, या तो हम कुछ करना पड़ेगा, या फिर हम मरनने वाले हैं, क्य क्या कर रहे हैं, भाग रहे हैं, तो भेंश से भागना है आपको, कितनी स्पीड से भागोगे आप, बहुत ज़्यादा स्पीड से भाग सकते हो, तो जब आप भागोगे, आपको छोड़ी-छोड़ी चीज भी बड़ी-बड़ी दिखाई देगी, आपकी प्यूपिल जो ह बात आ चुकी है, अब लड़की वो गई, जो सुंदर सी कन्या थी, वो गई, और अब भेंश आ रही है आपके पीछे-पीछे, तो जो भेंश के पीछे दोड़ने पर, जो भेंश समारे पीछे दोड़ रही है, और जो सारी चीज़े होगी, वो होगी, सिंपथरिक नर्व परासिंपथेटिक, और एक तरह रही होगी, सिंपथेटिक, ठेक है, चाहिए है माल पास, चाहिए, तो यह टेबल बना दिये है हमने, और इस टेबल के अंदर, चलिए, यहां पर और और जाएगा, इसको थोड़ा सा बढ़ा कर सकते हैं कि हम, नहीं हो रहे है, चलिए कोई बात नहीं, जैसा है वैसा, अच्छा है, मिट क्यों नहीं रहा है, चलिए, तो सब से बहले हम बात करेंगे, और इधर हम देखेंगे, चलिए, पहले सिंपथरि पहले हम देखेंगे, और इधर हम देखेंगे हैं, पहले सिंपसिटिक, ठीके, पहले देखेंगे, चलिए 구कारी की बात करेंगे, तो पहले और जो होगा हमारा, भोगा फ्यूपिल, तो आप उस कंडिशन में दिमाग लगाईए, कि भेंज आपके पीचे बाग रहे हैं, त तो पुपिल का होंगे, डाइलेट हो जाएंगे, आपके बहुत आखे बड़ी हो जाएंगे, और आखों के जो पुपिल से वो डाइलेट हो जाएंगे, तो यहांपर हम क्या लिखेंगे, तो पुपिल का होंगे आपके डाइलेट हो जाएंगे, पुपिल का होते हैं, तो यह ब करता है कि कितनी रोशनी आपके आखों के अंदर जाएगी तो कि आपकी प्फुपील थू investigate तो आपक अन्दर जाएगी रश्चे लेय सबकिने मतलब नदब उतय प्फुपील कंतों कं मुशनी ने नांदर जाएगी तो South इस तरह से हम देखेंगे, तो diletate हो जाएगी पीपिल, उसके बाद, जब परा-sympathetic है, परा-sympathetic का मतलब क्या है बचो, कि normally जब हम relaxed हैं, जब हम सब कुछ अच्छा चल रहा है, अभी जब आप बट रहे हैं, तो पीपिल्स क्या है, कॉंसिक्टेड है, ठेके, diletate नहीं है तो यहां पर normal condition की बात करेंगे, जब आप लड़की synonym अटका कर रहे थे, तब की बात हो रही है, और उसके बाद, दूसरा हम देखेंगे, organ, वो है आपका heart, ठीक है, तो heart के बारे में हम देखें, तो heart rate आप भाग रहे हैं, और आपके बीचे भेंस पड़ी हुई, तो आपको भागना है, किसके बीचे बागना है, मतलब आपके बीचे कोई बाग रहा है और आपको आगया आगया बागना है, तो आपकी जो heart rate है, वो क्या हो जाएगी, heart rate हम लिग लाते है, यह heart, मतलब heart rate भी कह सकते है, heart में, increased heart rate, sorry, increased heart rate, और यहां पर क्या होगा, simple साब पन decreased heart rate, यहीं कि आप सम्मानी कंडिशन में हैं, अभी जो एक लास देख रहे हैं, उस तोना आपके heart, heart beat जो है, वो कम रहेगी, लेकिन जो आप भाग रहे होंगे, साई आप भेंस से भाग रहे हैं, आप चुहें से भाग रहे हैं, आप कुत्ते से भाग सकते हैं, और लड़क चिपकली से भागते हैं, चिपकली को देखके सोचते हैं, और चिपकली आगए, और चिपकली उसको दिखते हैं, और यह लड़की आपके, अब मैं क्या करूँ, तो चलिए, heart rate क्या हो जाएगी, बच्चों, कम हो जाएगी, तो एसी condition को हम कहेंगे, पर निप्रा सिंपितर पर क्या रहेंगे? जब हम बात करेंगे, सिंपधितरिक नर्वस सिस्टम की, तो देखे रहेंगे, इसर क्या रहेंगे?, और इसर क्या रहेंगे? गॉस्टिक्टित रहेंगे, या नॉर्मल स्टेज के अंदर हम कह सकते हैं, तो आपके जो यह जब जादा ओड़की जरू हो तो आपको ज्यादा एनर्जी चाहिए तो क्या होगा आपका ज्यादा ऑक्सिजन की जरूते हैं oxygen कहां से मिलेगी बातावान से मिलेगी किसे मेलेगी सांस लेंगे तो आप गहरी लंबी लंबी सांसे लेंगे और बहुत जादा आपकी सांस की जो दर है वही बढ़ जाएगी तो Airways क्या हो जाएंगे? Dalet हो जाएंगे. तो इसी condition को हम क्या कह सकते हैं? हम कहाएंगे कि एक तरसे कैसी condition है? Airways की condition है. तो Airways Dalet हो जाएंगे simpesetic के अंदर और Constrict हो जाएंगे pirasympesetic के अंदर. चलिए. क्या होगा? अब बात करते हैं, Lever की. लिवर के अंदर होगा glycogen to glucose glycogen छूटेगा और किसमें बदलेगा glucose के अंदर बदलेगा ऐसी condition को बोलते हैं glycogenolysis अब दिख लें इसको क्या बोलते हैं glyco इदर नहीं लेक रहा हूं मैं इसके बारे में लेक रहा हूं ठीक है glicogenolisis इसको वापस मिटा दुगा मैं मनलतब glicogen کا glucose में convert होना क्या चहलाता है glycogenolisis तो ऐसी condition को हम कहेंगे glycogen से glucose का टुटना क्या कहलाता है glycogenolisis इसको मिटा देता हूँ कि भिलापको confusion हो ठीक है तो glycogenolisis होगा और वेट फॉलवाई चलिए ग्लाइकोजन से ग्लुकोस में बदलेगा क्योंकि शरीर को शरक्राय की जरुद है एनर्जी की जरुरुद है और वो एनर्जी स्टोर्ड रहती है 500 ग्राम जो ग्लाइकोजन होता है वो स्टोर रहता है क्या ग्लंवाज vraiment नर्ट वो और वो स्टोर होका तो शरीर को जरुद होगी जरुद है कि मजो ग्लुकोस चाहिए यह ग्लुकोस कहां से आएगी लिवर बोलेगा ठीक है मैं देता हूं तुझे ग्लुकोस लेकिन मजे वाफस देना 500 ग्रामि ratio मेरे पास तो देगा हो। जिसे मेंने पार 500 रूपे होते हैं में दोस्त परसे मंगता है मैं तो了吧 मैं दोस्त रूपे देता हूं झाल दोस्त impacts को ने को भकेना बस ने टो बाइड़ा मेरा को टाम से हैं यह को को टाम से हैं जो मोका परस दोस्त होते तो इससे आप बच्छें चलि यह दोस्ति ही याले की बात अलागे लेकिन गॉयकोजन से ग्लॉकोज चूटेगा ग्लॉकोज क्यों चाहिये हमारी बोड़ी को एनर्जी के लिए ग्लुकोज चाहिए तो glucose जो है glycogen से convert होगा इस condition को बोलते हैं हम sympathetic nervous system ठीक है जैसे आप भाग रहे हैं तो आप को glucose चाहिए ना कहां से भाग रहे हैं बैस से भाग रहे हैं उसके बाद usual condition में क्या होगा stimulate while release जब condition सामान्य होगी तो parasympathetic system के अंदर यू झारो该 है क्या करेंork Amanda bail को release करेंगा और चौकि रिलीज करने के reco nostra nervous system और बाद को release होगा वहां से और बाद स्टोर ढौन पर होगा आपकी गौलडर के अंदर और और थो तोजर चनचन के है मत प्यूरिफेकेशन भी काम होता है आगे चला जाएगा आपको समझ में आगया होगा चलिए आगे देखते हैं किसे आएगा ये आगे चलिए यहां तक हमना देख लिया इस सिस्टम मुझे दीखनी रहा है इसका आगे लेना का इससे क्या होगा हम आगे पड़ पाएंगे ठीक है तो हम यहां पर क्या देख रहते हैं सिंपेटिक देख रहते हैं यहां पर पेरा सिंपेटिक देख रहते हैं और यहां पर ओर्गन देख रहते हैं ठीक है कहानी आगे बढ़ती है ठीक है आगे किस तल से बढ़ाएंगे हम अब बात करेंगे blood vessels के पर blood vessels यहाँ पर क्या होगी? Sympathetic के अंदर? Dilate होगी और यहाँ पर क्या होगी? Constrict होगी तो जो blood vessels है आपकी वो dilate हड़ेगी जब आपका Sympathetic Nervous System Activate है, जब आप भाग रहे हैं जैसा कि मैंने आपको कहाने के अंदर बताया था जब आप भाग रहे हैं तब vessels टायर जाएगी क्योंकि ज़्यादा blood वहाँ से flow होगा ज़्या blood क्यों चाहिए? क्योंकि हमें ज़्यादा energy चाहिए ज़्यादा oxygen चाहिए इसलिए हमें ज़्यादा blood चाहिए लेकिन सामान इस परिस्टियो में प्राइस्यादा जो है जब एक्टिवेट रहेगा अधिकतर प्राइस्यादाटिक ही एक्टिवेट रहता है तो blood vessels क्या रहेगी? चाहिए अब बात करते हैं GIT की gastrointestinal tractory या GIT system की तो यहाँ पर sympathetic जब होगा तब क्या होगा? activity क्या हो जाएगी इसकी? decrease हो जाएगी और इसमें क्या होगी? increase activity activity की जब हम बात कर रहे हैं activity का मतलब यहाँ पर है increase predestartic moment bowel sounds predestartic moment है वो बढ़े हुबे पाये जाएएंगे bowel sounds से वो आएंगे sympathetic nervous system के अंदर लेकि जब हम बात करेंगे sympathetic nervous system की तो GIT से महाँ पर कोई काम नहीं है और उसके activity क्या हो जाएगी? GIT की तरफ जो blood supply होगी क्या हो जाएगी? क्योंकि GIT का यहाँ पर कोई काम नहीं है यहाँ पर skeletal muscle का काम है, दिमाग का काम है क्योंकि करो या मरो हर्मोन की नहाँ पर secretions एक तरह से हो रहे है चलिए, यहाँ तक हम ने देखा उसके बाद बात करते हैं uterus की यह एक तरह से कह सकते हैं आपके reproductive system जब बात करेंगे हम reproductive system की तो यहाँ पर क्या होगा vaginal constriction और यहाँ एक और क्या होगा आपका stimulate orgasm vaginal constriction होगा sympathetic nervous system के अंदर और आपका orgasm stimulate होता है वो भी sympathetic nervous system के अंदर होता है और यहाँ पर uterus क्या करेगा relax करेगा सिंपल साब समझेए बचो इसमें आपका थोड़ा से डावट हो रहा होगा कि vaginal constrict करेंगी कब sympathetic nervous system जो एक्टिवेट होगा तब यहाँ बहांस के भागने की बात नहीं हो रहे है यह वो कहान यहाँ आप ही पढ़ा होगा तो उसमें जो होता है आप कह सकते हैं और और्गिसम जो होता है वो sympathetic nervous system का पाट है और uterus जो है इसके अंदर क्या रहेगा अलेक्स रहेगा लेकिन उसके लावा हम देखे हैं एक और हम इसको आप एक तरह से कह सकते हैं कि यह आपको समझ में आ गया होगा ठीक है और आगे बढ़ते हैं urinary system की बात करते है urinary system urinary system के अदर क्या होगा बहुत ही important है बच्चो decrease formation of urine formation of urine जो है वो क्या रहेगा कम रहेगा यहां पर क्या रहेगा increase formation of urine urine जो है ज्यादा बनेगा जवाब relaxed condition में है और कम बनेगा जवाब क्या है sympathetic system के अंदर है तो चलिए आगे बढ़ते हैं यह आप screenshot ले सकते हैं और चाहिए तो लिख रहा है तो बहुत अच्छी बात है तो बहुत कुछ हो जाता हूँ अगर आप लिख रहे हैं तो है ना लेकिन अब बात करते हैं एक और वापस उपर लिख देता हूँ organ sympathetic और parasympathetic अब बात करेंगे हम किसके bladder की बात करेंगे bladder इसमें जो है वो क्या रहे हो जाएगा? relaxed हो जाएगा और यहां पर क्या हो जाएगा? आपका constriction होगा जो bladder के sphincter है वो constrict रहेंगे जब परasympathetic system के अंदर काम करेंगा लेकिन जो bladder की muscles से open हो जाएगे इसलिए आपने देखा होगा कि बहुत सारी movies के अंदर बेशा जाएगा दिखाया जाता है और कभी होगे सरीयल में भी होता है कि एक इसलिए जब किसी को मारा जाता है पिटा जाता है तो क्या होता है? यूरीन पास कर देता है वो उसके पेंड के लिए उड़ाती है तो यह जो एक्जामपल है वो Sympathetic Nervous System एक्टिवेट होने की वज़े से उसके जो muscles है उसके जो sphincter है वो relax हो गया sphincter relax होने के वज़े से urine वो bladder से निकल की कहा आ गया है? बहार आ गया है ठीक है? आपनी मर्जी के बिना आ गया है तो यहाँ तक हम देखेंगे उसके बाद saliva के secretion की बात करें तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? decrease secretion और यहाँ पर क्या हो जाएगा? increase secretion जब आप सामाय नवस्ता में हैं तो saliva का secretion अधिक होगा और जब आप असामाय नवस्ता में हैं तो क्या होगा? आपके saliva का secretion है वो कम हो जाएगा क्योंकि saliva का यहाँ पर कोई काम ही नहीं है saliva का काम क्यों नहीं है क्योंकि saliva अगर जाला secret बे हो जाएगी तो क्या आपको भैस से बचने मदद कर पाएगी saliva नहीं कर पाएगी saliva जब आप सामाने कंडिशन में हैं जब गुलाव जामुन और रजगुले और सब मलाई मटरी सब खा रहे हैं आप तब saliva secret होगी खाना समने पढ़ाओगा यहाँ पर saliva का secretion जो है वो decrease हो जाता है तो हम उसको क्या कहेंगे कि एक तरह से यह condition हमें देखने हो मिलेगी और जो अडिनल ग्रेंट की बात करें वो क्या करेगी secret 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 ADR ADR का मतलब क्या एडिनली ठीक है यहाँ पर कोई भी जो है अडिनल क्लेंट का function नहीं होता है तो अडिनल ग्रेंट क्या करेगी अडिनलीन हर्मोन की secretion करेगी अडिनलीन हर्मोन जो है वो करो या मरो हर्मोन होता है और आपकी जो है जनेटल्स की बात करें, तो यहाँ पर जो है, इरेक्शन ओफ जनेटल्स, ठीक है, और यहाँ पर जनेटल्स से कोई संबन्द जादा नहीं है, यहने कि रिलेक्स रहेंगे, ठीक है, इरेक्शन नहीं होगा, तो, जब हम बात करते हैं, कि एरेक्शन ओफ आणिस और एरेक्शन ओफ जनेटल्स सूब होगा, कि परा सिंपजि ripping latenus जब जब ऑर गरगाज्यम होगा तो जब गरगाज़म के टाइम पर स्थिंपजरिक डीवेटर दाधर है, तलाएगा थीजिवतर वेकिन आप समझेंगे तो थोड़ा सा समझ में आए जाएगा उसके लागा ये ये चीज़ आपने देखी बच्छो तो अमने देखा कि पुपील जो है वो कॉंस्टिक्ट हो जाते हैं मैं सीमतिक के में आपको तयाँ है जब आप भाग रहे हैं प्युपील आपके ढ़एट हो जाएगी अपको सागा पट्थर कहा हैあ अर रास्ता किसा है कहा बस ढांर है कहा नहीं जो डिखे स्वेक्रिट होते है वो कम हो जाएंगे कब आपको से स्वेस्टियुर्ट है तब उसके इलाबा ग्लाइकोजन से ग्लुकोस में तूटने लगेगा जब आपको स्वेक्टियुर्ट है तो यह सब चीज़े देखने को मिलेगी, वजएना का कॉंस्ट्रिक्शन होगा, और जब और जब और और यहां तक हमने देखा, और urine output के बारे में हमने देखा, कि formation of urine कम हो जाएगा, लेकिन sphincter relax हो जाएगे, जिससे कि क्या होगा, जो bladder के अंदर urine होगा, बाहर चला कि अदेखने, जो भी बाहर जाएगे, एडिनलींगलेन क्या करेगी? एडिनलींखेशन करेगी, ठीक है, उसके लाबा, इसक्केलेटन मसल की activity जो है, जो है, और जो एपके लिए, तो आपके लिए, तो आपको समझाने में नहीं रहा हूंगा, सफल, तो तो थेंकियू मछ झाएर जाफ लाटी को मैं दूआ नाचे वाट टिए धॉट भीडिवा दूग्ट से